A very good evening to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन के एट सिक्स और YT Education के इस सीरीज में। अगस्त का ये सीरीज है जहां पे आज हम लोग उनतीसवां सेट देखने जा रहे हैं। लगभग उनतीस सौ प्रश्न आप लोगों तक हम साझा कर चुके चुके रहेंगे इस वीडियो के माध्यम से। सौ प्रश्न है, आप कितने उत्तर सही कर रहे हैं आप खुद को जज कीजिए, क्योंकि लगातार हम लोग तीन से नहीं छः महीने से लगातार प्रैक्टिस सेट चला रहे हैं और आप लोगों को उन सभी का पीडीएफ भी अवेलेबल करवाए हुए हैं। Application पे जाके आप उसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ, अब यहाँ पे दोस्तों आज के जो हंड्रेड क्वेश्चन है इसके आंसर आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे और हर एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट करना होगा। अगर आप अपना खुद का जजमेंट चाहते हैं या आप खुद को जांच करना चाहते हैं तो जरूर आंसर करके देखें कितना उत्तर सही कर पा रहे हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। एक प्रैक्टिस सेट के तौर पर जरूर सेट लगाइए कीजिए और इसका जो पीडीएफ है विदाउट आंसर वाला वो आपको टेलीग्राम पर शेयर कर देंगे, जिससे कि आप उस सेट को भी प्रैक्टिस कर सकें खुद से भी। शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न से। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। दोस्तों आज का हमारा पहला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, आंसर करने का प्रयास करेंगे। चौदह जून दो हज़ार बीस को किस मशहूर अभिनेता का निधन हुआ था? बिल्कुल, अगर आप उत्तर कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पे सी यानी कि Sushant Singh Rajput is the correct answer. C is your correct answer. Note कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे सुशांत सिंह राजपूत का निधन हुआ था और दोस्तों ये अपडेट आपको मिला था दोस्तों, जी हाँ, बॉलीवुड से। सवाल नंबर चलते हैं सवाल नंबर दो पे। किस रेलवे स्टेशन द्वारा यात्रियों की थर्मल स्क्रीनिंग के लिए रोबोट अर्जुन कैप्टन लॉन्च किया गया है? किस रेलवे स्टेशन द्वारा यात्रियों के थर्मल स्क्रीनिंग के लिए रोबोट अर्जुन कैप्टन लॉन्च किया गया है? बिल्कुल दोस्तों, कैप्टन अर्जुन करके दोस्तों एक रोबोट का लॉन्चिंग किया गया था, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। ये रेलवे स्टेशन है महाराष्ट्र का शहर पुणे, नोट कर लीजिएगा दोस्तों। अगर आपसे सवाल पूछेगा कि महाराष्ट्र की राजधानी कहाँ है तो आप बताएंगे मुंबई, ठीक है। और यहाँ के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे हैं और यहाँ पे गवर्नर कौन है तो भगत सिंह कोश्यारी हैं। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आंसर करेंगे। हाल ही में बिहार खादी मॉल का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? हाल ही में बिहार खादी मॉल का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, जी हाँ, पंकज त्रिपाठी। ये बॉलीवुड से भी आते हैं, ये एक एक्टर हैं पंकज त्रिपाठी, जिनको कि हाल ही में बिहार के खादी मॉल के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है दोस्तों। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर पे आंसर करेंगे यहाँ पे। छात्रावासों के लिए आईएसओ प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? छात्रावास यानी कि हॉस्टल के लिए, जी हाँ दोस्तों, जिसको कि आईएसओ प्रमाणित किया गया है। बिल्कुल राज्य है दोस्तों Odisha is the correct answer, A is your right answer. सवाल उड़ीसा से बना है तो इसके जो कैपिटल सिटी है वो है भुवनेश्वर, याद रखिएगा दोस्तों। यहाँ का जो मुख्यमंत्री हैं वो है नवीन पटनायक और यहाँ के जो प्रोफेसर गणेशी लाल हैं वो हैं, जी हाँ दोस्तों नोट कर लीजिएगा यहाँ पे सवाल नंबर पाँच, कोरोना के कारण किस राज्य सरकार ने छात्रों के लिए एक टू खेलो एक टू पढ़ो योजना की शुरुआत किया है? एक टू खेलो एक टू पढ़ो योजना किस राज्य का है? बिल्कुल, अगर आप उत्तर कर रहे हैं दोस्तों Tripura is the correct answer, note कर लीजिएगा दोस्तों, B is your correct answer. Tripura के मुख्यमंत्री कौन है? बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों, ये बिप्लब कुमार देव हैं, ये इंपॉर्टेंट अपडेट है, ध्यान रखिएगा। आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे कि त्रिपुरा के, जी हाँ दोस्तों, गवर्नर कौन बने हैं, गवर्नर ऑफ त्रिपुरा। नोट कर लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे आपको नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भी बताना होगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन का अधिकार किस प्रकार के बहुमत द्वारा किया जा सकता है? निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन का अधिकार किस प्रकार के बहुमत के द्वारा किया जा सकता है? बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों सामान्य बहुमत, B is your correct answer, note कर सकते हैं यहाँ पे दोस्तों। परिसीमन क्या होता है दोस्तों, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट होता है और यहाँ से आपको थोड़ा सा जानकारी भी जानना चाहिए, ठीक है। इसके संदर्भ में अगर हम बात करें तो हाल ही में देखिए केंद्र सरकार ने केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर और लद्दाख के साथ पूर्वोत्तर के चार ऐसे राज्य जिनको निर्वाचित निर्वाचन क्षेत्रों के लिए परिसीमन की मंजूरी दी है। अगस्त 2019 में केंद्र सरकार के द्वारा भी जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 370 के विशेष जो धारा हटाई गई थी उसको खत्म करने के लिए जम्मू कश्मीर राज्य को विभाजित करने के लिए एक नए केंद्र शासित प्रदेश के रूप में और जम्मू कश्मीर और लद्दाख को स्थापना भी किया गया। दोस्तों आप सभी को बता दें कि आ, किसी भी केंद्र शासित प्रदेश में चुनावी प्रक्रिया को लेकर संचालन किए गए निर्वाचन क्षेत्रों का निर्माण और उसकी सीमा का निर्धारण करना ही परिसीमन कहलाता है। तो आंसर कर लेंगे इट्स अभी सामान्य बहुमत। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों सात पे, आंसर करेंगे दोस्तों। दूसरा गोलमेज सम्मेलन कहाँ हुआ है? बिल्कुल आंसर एक्चुअली क्वेश्चन है कि कहाँ नहीं कब हुआ है, तो याद रखेंगे ये हुआ था दोस्तों आपका पहला आंसर हो जाएगा ए 1931 में, सात सितंबर, डेट याद रखिएगा क्योंकि डेट भी एग्जाम में पूछ लेगा, जिसमें कि कांग्रेस ने भाग लिया था और 1 दिसंबर 1931 को इसको समाप्त कर दिया गया था। 1 दिसंबर 1931 को ही इसको समाप्त कर दिया गया था। यह सम्मेलन दोस्तों लंदन में हुआ था, ये भी पूछा जाता है एग्जाम में, तो इसको भी आप लोग थोड़ा सा फैक्ट के तौर पे जरूर लिखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट पे आंसर करेंगे। आईपीपीबी का पूर्ण रूप क्या है? एग्जैक्टली आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे Indian post payment bank, note कर लीजिएगा, A is your correct answer, A is your correct answer. Bharat सरकार के स्वामित्व वाली ये कंपनी है जिसमें कि हंड्रेड परसेंट क्या हंड्रेड परसेंट इक्विटी के साथ डाक विभाग जो है ये संचार मंत्रालय के तहत स्थापित किया गया है। नोट कर लीजिए, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है या फिर हो सकता है कि कहीं ना कहीं इंटरव्यू में पूछ लिया जाएगा। सौ प्रतिशत इक्विटी के साथ डाक विभाग संचार मंत्रालय के तहत इसको स्थापित किया गया है। सवाल नंबर चलते हैं नौ की तरफ, आंसर करेंगे दोस्तों।
किस पोषण को साधारण अकार्बनिक पदार्थों के ग्रहण करके कार्बनिक अणुओं के संश्लेषण के रूप में परिभाषित किया जाता है? बिल्कुल दोस्तों, ये परिभाषा ही है। जी हाँ दोस्तों, स्वपोषी का स्वपोषी पोषण को स्व साधारण अकार्बनिक पदार्थों को ग्रहण करके कार्बनिक अणुओं के संश्लेषण के रूप में परिभाषित किया जाता है। जैसे इस क्रिया में पौधे जो हैं सूर्य से प्रकाश की ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन करके CO2 और पानी, है ना, CO2 और जल यानी कि H2O, ठीक है, ये दोनों ही निष्कासित करते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट है यहाँ से आपके लिए। लेकिन साधारण पदार्थों की बात करेंगे जब कि जटिल कार्बनिक यौगिक जो होगा, है ना, जटिल कार्बनिक यौगिक जो होगा, ये यौगिक कार्बोहाइड्रेट्स बन जाते हैं और इन कार्बोहाइड्रेट्स के द्वारा मनुष्य और जीवित प्राणियों का भोजन भी प्राप्त कर पाते हैं। तो स्वपोषी, ये is your right answer. सवाल नंबर 10 पे चलते हैं दोस्तों, आंसर करेंगे। पुडुचेरी किस उच्च न्यायालय के अधिकार के क्षेत्र में आता है? आंसर कर लेंगे दोस्तों, आंसर हो जाएगा ए मद्रास उच्च न्यायालय, ए मद्रास उच्च न्यायालय। आपको बता दें कि पुडुचेरी जो है दोस्तों, यहाँ के विस्तारण जो है सन उन्नीस सौ बासठ, ध्यान रखिएगा, नवंबर के छठे दिन से यहाँ पे उच्च न्यायालय की अधिकारिता दी गई पुडुचेरी को, मद्रास उच्च न्यायालय के तहत आता है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों ग्यारह पे, जल जनित बीमारी निम्नलिखित में से कौन सी है? बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, इट्स ए कॉलरा यानी कि हैजा कहते हैं इसको, जो कि एक जल जनित बीमारी है। वैसे यहाँ पे दस्त, पेचिस, पोलियो और मेनिजाइटिस जो भी, भी शामिल है इसमें। और आपको बता दें कि दोस्तों ग्रामीण आबादी के जो क्षेत्र है हमारे, उसमें जल जनित बीमारी का खतरा सबसे अधिक होता है। लेकिन हर कोई प्रदूषित या फिर दूषित पानी के लिए ये इसको ठहराया जाता है उत्तराधिकारी, मतलब कि इसको अगर आप गंदा पानी पीते हैं उसके जरिए भी ये चीज़ हो सकती है आपको। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारह पे, कराधान का निपटान करने वाले वित्त विधेयक के संबंध में संसद के किस सदन में एक विधेयक पेश किया जा सकता है? बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों। यहाँ पे सरकार के कराधान प्रस्तावों को अगर हम देखें तो मूल रूप से यहाँ पे मूर्त रखा गया है, यानी कि साइलेंट तौर पे रखा गया है। इसकी व्यवस्था करने के लिए वित्त विधेयक, ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट होता है, यहाँ से ध्यान रखिएगा। वित्त विधेयक जिसे कि हम लोग सामान्य बजट प्रस्तुत किए जाने वाले तुरंत के बाद लोकसभा को, आंसर क्या कर लेंगे दोस्तों, लोकसभा को पुनः यहाँ पे पूरा स्थापित करके दिया जाता है। दोस्तों ये विधेयक जो है विनियोग विधेयक पारित किए जाने के पश्चात ही हो सकता है, ठीक है, याद रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं तेरह पे दोस्तों, आंसर करेंगे। निम्नलिखित में से किसके अनुसार अर्थव्यवस्था में आवश्यक वस्तुओं का कुल मूल्य हमेशा आपूर्ति के कुल मूल्य के बराबर होता है? बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों, यहाँ पे ये है वॉलरस का नियम, B is your correct answer. ये जो नियम है ये वॉलरस का नियम कहलाता है दोस्तों, याद रखेंगे दोस्तों। अर्थव्यवस्था में आवश्यक वस्तुओं का कुल मूल्य हमेशा आपूर्ति के कुल मूल्य के बराबर होना, जी हाँ दोस्तों, जो कि हमारा जीडी को पी को भी दर्शाता है, ठीक है, इसको भी ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौदह पे आंसर करेंगे। भारतीय संविधान के अनुसार राज्यपाल बनने के लिए निम्न लिखित आयु क्या है?
बिल्कुल आंसर कर लीजिए दोस्तों। भारतीय संविधान के अनुसार अगर हम देखें तो राज्यपाल यानी कि गवर्नर बनने के लिए मिनिमम यानी कि कम से कम आयु आपकी 35 साल होनी चाहिए। ये is your correct answer, note कर लेंगे। और दोस्तों राज्यपाल की नियुक्ति होने के लिए कोई भी व्यक्ति यहाँ पर राज्यपाल की नियुक्ति होने के पात्र तभी होगा जो भारत का नागरिक होगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 15 पे आंसर करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा कोशिका अंग केवल पादप कोशिका में मौजूद है? तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें अगर आप बात करेंगे दोस्तों प्लास्टिड्स की यानी कि लवक is the right answer, B is your correct answer. यह दोस्तों पादप कोशिका क्या है? पादप कोशिका जंतु कोशिका से भिन्न होते हैं क्योंकि इसमें कोशिका झिल्ली बाहर पाई जाती है और कोशिका झिल्ली के बाहर कोशिका भित्ति होती है, तो ये थोड़ा सा आप लोग ध्यान भी रखिएगा, ठीक है। इसको कहते हैं जिन्हें हम प्लेडिस प्लेट it's a plastid, plastid कहते हैं, लवक है ना, याद रखेंगे, केवल पादप कोशिका में ही पाया जाता है ये। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 16 पे, प्रस्तावना शब्द का अर्थ क्या है? बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों, ये संविधान का परिचय है। जी हाँ दोस्तों, मैंने आपको बताया भी है लूसेंट सीरीज में, इसके सारे डिटेल दे रहा हूँ मैं वहाँ पे, आप लोग वो वीडियो जरूर देखें सुबह 10 बजे का, कोई वीडियो का टॉपिक ना छोड़ें तो आपके लिए बेटर होगा। और जितना भी क्यूज करा रहे हैं इस क्यूज से बाहर तो क्वेश्चन नहीं जाने जा रहा है, ये आप लोगों को भी पता है, ठीक है, तो ये ध्यान में जरूर रखिएगा दोस्तों, ठीक है। तो आंसर क्या कर लेंगे दोस्तों? जी हाँ, ये इसको कहते हैं संविधान का परिचय। सवाल नंबर चलते हैं 17 पे दोस्तों, नील नदी कहाँ गिरती है? बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों, ये भूमध्य सागर में जाकर गिरती है। आंसर ए हो जाएगा यहाँ पर, इज द राइट आंसर. आपको बता दें कि नील नदी जो है ना, ये दुनिया की सबसे लंबी नदियों में से एक है, ठीक है। तो एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है, यह भूमध्य रेखा के दक्षिण से निकलकर उत्तरी पूर्वी अफ्रीका से होकर यह भूमध्य सागर में गिरती है। कहाँ से निकलती है भाई? भूमध्य रेखा के दक्षिण से निकलकर उत्तर पूर्वी अफ्रीका से होते हुए ये भूमध्य सागर में गिरती है। इसकी लंबाई पूछ सकता है एग्जाम में, लगभग 4132 किलोमीटर की लंबाई है इसकी, ठीक है। और मील में पूछ लेगा तो 6650 किलोमीटर, ठीक है, किलोमीटर में ये, सॉरी माफ करेंगे, और ये मील में है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। ये 4132 मील है और 6650 किलोमीटर की लंबाई है इसकी, दुनिया की सबसे लंबी नदी नील नदी। सवाल नंबर चलते हैं 18 पे दोस्तों, कौन सा दर्रा हिमाचल प्रदेश के लाहौल जिले को लेह से जोड़ता है? ये आंसर कर लेंगे दोस्तों। जी हाँ, ये है बड़ा लाचा दर्रा। कौन सा है? आंसर ए कर लीजिएगा, इट्स अ बड़ा लाचा दर्रा। क्या करता है ये? हिमाचल प्रदेश को लाहौल जिले से ये जोड़ता है, जो कि लेह से जोड़ता है इसको। आपको यहाँ से इंपॉर्टेंट अपडेट मैं देना चाहूँगा कुछ दर्रों के बारे में। ला यानी दर्रा है ना, ला का मतलब होता है दर्रा, दर्रा को कहते हैं ये दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अच्छा, कुछ सिक्किम जो दर्रे हैं सिक्किम राज्य के, जैसे कि डोग्यो श्रेणी में आता है, 4310 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, और ये दर्रा जो है दोस्तों सिक्किम के सबसे ऊंची घाटी को भी जोड़ता है, ये ध्यान रखेंगे।
सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 19 पे। थोड़ा सा क्वेश्चन बड़ा है, मैं ऑप्शन चौथा भी आपको दिखलाऊंगा, बट क्वेश्चन को पहले थोड़ा पढ़ लेते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन कहता है दोस्तों यहाँ पे कि ध्यान देंगे कि निम्नलिखित में से यो, किसमें से योजना के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों की आजीविका सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए प्रत्येक परिवार को प्रतिवर्ष 100 दिनों का वेतन अधिकारित यहाँ पे दोस्तों आधारित रोजगार प्रदान करने का लक्ष्य रखा गया है। क्वेश्चन समझ गए आप लोग यहाँ पे कि एक ऐसा योजना, एक ऐसा योजना जिसके जरिए भारत के उन ग्रामीण क्षेत्रों के आजीविका सुरक्षा को सुनिश्चित करता है और प्रत्येक परिवार को ये दोस्तों 100 दिन के वेतन आधारित पर रोजगार भी देता है। तो याद रखिएगा ये है मनरेगा। ठीक है, आंसर क्या कर लेंगे दोस्तों, it's a MNREGA, Mahatma Gandhi Gramin Rozgar Yojana कहलाता है ये। D is your correct answer, MNREGA ये है यहाँ पे, ध्यान रखेंगे, नॉट मनरेगा नहीं है, मनरेगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 20 पे आंसर करेंगे। निम्न में से कौन सा बंदा बहादुर के रूप में प्रसिद्ध था? बिल्कुल आंसर कर लेंगे, बंदा बहादुर बंदा सिंह को कहते थे दोस्तों। आंसर कर लेंगे यहाँ पे, it's a B is your correct answer. जी हाँ दोस्तों, नोट कर लेंगे यहाँ पे। जी हाँ, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 21 पे। देखिए कथनों पर विचार करना है और यहाँ विचार किया गया है तीन कथन और आपको बताना है कि इनमें से कथन कौन सा सही है। तो बात करते हैं यहाँ पे, हड़प्पा संस्कृति का विकास सिंधु सभ्यता और सहायक नदियों के क्षेत्र में हुआ था, ये कथन तो बिल्कुल सत्य है। मिस्र सभ्यता नील नदी के किनारे की विकसित हुई एक सभ्यता है, ये भी कथन बिल्कुल सत्य है। मेसोपोटामिया सभ्यता दजला फरात नदी के क्षेत्र से विकसित हुई है, ये कथन भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे देखिए तीन चीज़ें आपको एग्जाम में कनेक्ट किया है। इस पेपर में अगर देखिएगा तो ये जो है आपका भारत का भूगोल और ये दोनों विश्व के भूगोल से संबंधित चीज़ों को जोड़ा गया है। तीनों कथन यहाँ पे सत्य है, इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा, D is the right answer. 1 2 3 is your correct answer. सवाल नंबर चलते हैं मित्रों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 22 पे आंसर करेंगे। क्रायोलाइट किस धातु का अयस्क है? एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है और ये बीपीएससी में भी क्वेश्चन पूछा गया है, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में रहते हैं। तो आंसर कर लीजिए दोस्तों, aluminium is the right answer, D is your correct answer. जी हाँ, आंसर कर लेंगे D is your correct answer, note कर लेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट और फैक्ट के साथ चीज़ें आपको यहाँ पे दी जा रही हैं और हर एक दिन आपको ये सेट कराया जा रहा है। कल इसका आखिरी सेट होगा, तीसवा सेट होगा, 3000 क्वेश्चन अगस्त सीरीज का भी कंप्लीट हो जाएगा आपके पास। चलिए आंसर कर लेंगे डी। सवाल नंबर चलते हैं 23 पे दोस्तों। मिनोर्क किस जानवर का नस्ल है? बहुत ही इंपॉर्टेंट, देखिए जितने भी क्वेश्चन है मैं आप तक पहुंचाने का प्रयास कर रहा हूं, आप लोग सभी इन सभी वीडियोस को देखें और एक दूसरे को शेयर भी ज़रूर करते हैं। वीडियो पसंद आने पे वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। मिनोर्क किस जानवर का नस्ल है?
बिल्कुल, अगर आप उत्तर कर रहे हैं दोस्तों इट्स सी मुर्गी is the right answer, C मुर्गी। नस्लों से जुड़ा हुआ मैंने एक तथ्य भी आपको बताया हुआ है वीडियोस में, लेकिन मैं आपको एक अलग से स्टैटिक जीके का वीडियो अभी चलाने वाला हूँ, है ना, ये सीरीज खत्म होने के बाद, जिसमें कि आपको हर वो टॉपिक कवर कर दिया जाएगा जो कि आपके एग्जाम से रिलेटेड होगा। इसलिए आप लोग जुड़े रहें और इसका फ़ायदा भी आप लोगों को जल्द मिलने वाला है। चलिए, सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये ध्यान देंगे। व्यापार चक्र में होता है, व्यापार चक्र में क्या होता है? बिल्कुल, ये दोस्तों चार चरण में होता है व्यापार चक्र, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट अपडेट है यहाँ से। दोस्तों अगर हम बात करें, आंसर यहाँ पे देखिए चार चरण कर लीजिएगा, D is your correct answer. ये आवधिक लेकिन अनियमित ऊपर नीचे आर्थिक गतिविधियों को यहाँ पे व्यक्त करता है। वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद और अन्य व्यापार व्यापक आर्थिक चर को यहाँ पे उतार चढ़ाव हम देखते हैं दोस्तों, जिसे हम लोग कहते हैं व्यापार चक्र, ठीक है, याद रखेंगे। और ये चार चरणों में वो संभव है दोस्तों, ठीक है। यहाँ से इंपॉर्टेंट फैक्ट है व्यापार के चरण के जो चार चक्र हैं, विस्तार, चोटी, संकुचन और गर्त, नोट कर लीजिएगा। विस्तार यानी कि आपका जो बिजनेस है वो डेवलप हो रहा है, फैल रहा है, उच्च विकास, कम बेरोजगारी और बढ़ती कीमतों द्वारा परिभाषित होता है। लेकिन दूसरा अपडेट है दोस्तों चोटी, है ना, चोटी, चोटी यानी कि एक व्यापार चक्र का ऊपरी मोड़ और वह बिंदु जिस पर कि विस्तार संकुचन में बदल जाता है। मतलब कि सबसे अगर टॉप पे हैं आप, सबसे टॉप पे हैं, तो जाहिर सी बात है कि इसके बाद अगर आपका डाउनफॉल भी आएगा तो बहुत तेज़ी से आप नीचे आएंगे, ठीक है। तो यहाँ से ये जो होता है एक व्यापार चक्र का ऊपरी मोड़ जो होता है वो बिंदु होता है जिस पर कि विस्तार संकुचन में बदलने लगता है। और संकुचन क्या होता है? तो निम्न या फिर स्थिर विकास, वैसे बेरोजगारी उच्च बेरोजगारी कहलाती है और घटती कीमतों से ये परिभाषित ये भी होती है, ठीक है, परिभाषित करते हैं इसको घटती कीमतों पर। तो यहाँ से होता है ये शिखर से गर्त की तरफ अवधि का ये रूप होता है, दिया संकुचन, याद रखेंगे। अच्छा, यहाँ पे एक अपडेट और दे दूं कि गर्त, गर्त क्या होता है? एक व्यापार चक्र का सबसे निचला मोड़, यानी कि ये पोर्शन, ठीक है, जिस मोड़ को ये रिकवरी भी कहते हैं, ठीक है। तो ये हो गया व्यापार चक्र, चार चरण है इसके। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर देखिएगा ट्वेंटी फाइव को आंसर करेंगे। जीडीपी अप्रत्यक्ष कर प्लस अनुदान, बिल्कुल आंसर कर लीजिए दोस्तों, उत्पादन लागत पर जीडीपी होना ये कहलाता है। जीडीपी माइनस है ये, यहाँ पे सॉरी, जीडीपी माइनस अप्रत्यक्ष कर प्लस अनुदान क्या लगेगा? तो उत्पादन लागत पर जीडीपी, ठीक है, ये नोट कर लेंगे। GDP at the factor of the cost the basic price are the equal to the market price, ये कहा जाता है सकल घरेलू उत्पाद के बारे में। या GDP at the factor cost और बेसिक प्राइसेस और the equal to the market price minus taxes on GDP. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 26 पे।
आयोडीन परीक्षण का किसका पता लगाने के लिए प्रस्तुत किया जा, जाता है? तो भाई देखिए आयोडीन परीक्षण जब होगा तो उसमें हम लोग कार्बोहाइड्रेट का पता लगाते हैं, ठीक है। और आयोडीन के विलयन की थोड़ी सी मात्रा लेकर यहाँ पे हम लोग कार्बोहाइड्रेट का पता, जैसे कि आलू के ऊपर भी इसका टेस्ट किया गया। आलू के अक्र वाली परख नली में आयोडीन की जो विलयन को डाला गया पाँच बूंद मिला के, और नीले काले रंग से आलू के अक्र की स्टार्च की उपस्थिति का पता चल पाया। तो कार्बोहाइड्रेट का हम पता लगा पाते हैं। D is your correct answer. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों सत्ताईस पे। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का। जी हाँ, नाइजीरिया की राजधानी और करेंसी, ये दो चीज नोट कर लीजिएगा यहाँ पे। नाइजीरिया की करेंसी क्या होती है? यहाँ से फैक्ट आपका गलत होता है, ठीक है, नोट कर लेंगे यहाँ पे, ठीक है, जी हाँ नोट कर लीजिएगा। करेंसी यहाँ पे क्या होगी दोस्तों? नायरा, नायरा है ना। और दोस्तों इसकी राजधानी एजुबा, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ आप लोग को नोट करना होगा, ये आपका मैच गलत है यहाँ पे। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 28 पे आंसर करेंगे यहाँ पे, थोड़ा सा जूम आउट कर लीजिए दोस्तों। किस राज्य सरकार ने हाल ही में 1 जनवरी 2020 से सिंगल यूज प्लास्टिक उत्पादों पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है? बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पर केरल सरकार ने यह फैसला कर लिया है और केरल सरकार ने ऐसा मंजूरी दे भी दिया है। लेकिन अब यहाँ पर अगर हम बात करें बिहार सरकार की, तो बिहार सरकार भी इस नीति को अपनाने जा रहा है। जी हाँ, सिंगल यूज प्लास्टिक उत्पादन को यहाँ पर यह इस पर बैन लगाने जा रहा है। सिंगल यूज प्लास्टिक जो कि थर्मोकोल सहित बनता है, उसका भंडारण करके साथ ही साथ उसकी बिक्री और उसके उत्पाद पर भी पचास हज़ार रुपये का फाइन रखने का फैसला किया गया है, जो कि यहाँ पे कैबिनेट में इसको पारित भी किया गया था। तो बिहार सरकार अभी नहीं, लेकिन डेट अगर दे देगा, ठीक है, तो आपको एक जनवरी 2020 का अपडेट दिया गया है यहाँ पे, तो केरल सरकार यहाँ से आंसर करेंगे। केरल के मुख्यमंत्री दोस्तों यहाँ पे कौन है और गवर्नर कौन है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएंगे। सवाल नंबर चलते हैं उनतीस पे, कदम्ब राजाओं की राजधानी कहाँ थी? बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे वारण वनवासी, ठीक है, नोट कर लीजिएगा दोस्तों, इट्स वनवासी, नोट कर लीजिएगा दोस्तों। वैजंती अथवा वनवासी कहा जाता था इसको, है ना, वैजंती के नाम से भी जाना जाता था, ठीक है। आंसर क्या कर लेंगे? जी हाँ, कर्नाटक का एक छोटा सा राज्य था जो कि स्थापित था दोस्तों ये कदम्ब, ठीक है, याद रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं तीस पे, इलाहाबाद की संधि के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शिदाबाद का उपदीवान किसे बनाया था?
आंसर कर लेंगे दोस्तों मोहम्मद रजा खान को। जी हाँ दोस्तों, नोट कर लीजिएगा दोस्तों, D is your correct answer, D is your correct answer note कर लेंगे। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पे। थर्टी वन थोड़ा सा क्वेश्चन यहाँ पे नदियों के बारे में है। बराक, लोहित और सुबनसिरी, है ना, सुबनसिरी जो नदी है, अब बात आपको बताना है यहाँ पे कि इनमें से कौन अरुणाचल प्रदेश से होकर बहती है। अरुणाचल प्रदेश तो मैंने अभी बताया, बताने ही वाला था मैं, ये सुबनसिरी और लोहित से होकर बहने वाली नदी है। ठीक है दोस्तों, नदियाँ जो है लोहित और सुबनसिरी जो है वो अरुणाचल प्रदेश की नदियाँ हैं। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, यहाँ से नोट कर लीजिएगा। B is your correct answer. सवाल नंबर बत्तीस, भूमि विद्रोह किस वर्ष हुआ था? बिल्कुल, भूमि विद्रोह दोस्तों आपको बता दें कि 1832 में हुआ था। यहाँ से आप नोट कर सकते हैं, B is your correct answer. आपको बता दें कि भूमिज विद्रोह तत्कालीन बंगाल राजा के मिदनापुर जिले से संभव हो पाया था। यहाँ पे धलभूम, धलभूम याद रखिएगा नाम थोड़ा सा है ना, धलभूम। और यहाँ पे जंगल महल, जंगल महल क्षेत्र था जो कि आदिवासियों के द्वारा 1832 से 33 के दौरान में ये विद्रोह किया गया। इसका नेतृत्व कौन किया था? भूमिज विद्रोह कहा जाता था, है ना, भूमिज नहीं भूमिज है ये, है ना। तो भूमिज विद्रोह का नेतृत्व किए थे गंगा नारायण सिंह, लिख लीजिएगा गंगा नारायण सिंह। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर तैंतीस पे, आंसर कर लेंगे। अकबर का शासन जाना जाता है, बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का चार ऑप्शन है दिए गए हैं। अकबर का शासन जाना जाता है दोस्तों, जी हाँ, एक तो क्षेत्रों को जीतने के लिए और दूसरा यहाँ पर है दोस्तों अपनी प्रशासनिक व्यवस्था के लिए। सवाल नंबर चलते हैं यहाँ पे एक और तीन आंसर कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं चौंतीस पे, प्रतिबल का विमीय सूत्र क्या होता है? C is your correct answer, it's M L minus T minus one T to the power minus two. ठीक है, ये आप नोट कर सकते हैं यहाँ से दोस्तों। ये मात्रक जो होता है न्यूटन पर मीटर का होता है प्रतिबल का भी, और इसका विमीय सूत्र होता है दोस्तों, ये आप लोग जो कि लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन कहते हैं इसको और वॉल्यूम स्ट्रेन कहते हैं, इसके आधार पर इसको निकालते हैं। सवाल नंबर पैंतीस, लाल स्याही बनाई जाती है, बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों, इओसिन से बनती है। लाल स्याही किससे बनती है? इओसिन से। और ये इओसिन जो होता है दोस्तों एक टेट्रा ब्रोमोफ्लोरोसिन होता है। ठीक है, याद रखेंगे टेट्रा ब्रोमोफ्लोरोसिन होता है। अधिकतर लाल स्याही जो है इओसिन का तनु विलयन बना के होता है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर छत्तीस पे, अड़सठवीं मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता 2019 का खिताब किसने जीता था? याद रखेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर है, आंसर यहाँ पे कर लीजिएगा, it's Zozibini Tunzi, C is your correct answer. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों सैंतीस पे, आंसर कर लीजिएगा। प्रमुख व्यापारिक संगठन फीकी के वर्तमान अध्यक्ष कौन है?
बिल्कुल ये क्वेश्चन मैं आपको करा चुका हूँ, इस करेंट अफेयर का क्वेश्चन को भी ध्यान में रखिएगा। और अभी फीकी के जो है उद्योग मंडल है एक्चुअली फीकी ये, और ध्यान रखिएगा दोस्तों चेयरपर्सन कौन है यहाँ पे, exactly Sangita Reddy, C is your correct answer, note कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे। अच्छा आपको बता दें कि दो हज़ार ये बीस क्या है अपडेट, लेकिन 2020-21 के लिए यहाँ पे दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ के लिए एक मीडिया उद्योग से जुड़े उदय शंकर ने भी यहाँ पे उद्योग मंडल के फिक्की की अध्यक्षता की पदभार संभाले हैं। तो उदय शंकर का भी नाम यहाँ पे आएगा आगे, ठीक है, लेकिन वहाँ पे आपको साल बताया जाएगा। 2021 के लिए यहाँ पे दोस्तों फिक्की के अध्यक्ष बने हैं और वर्तमान अध्यक्ष जो थे अभी तक संगीता रेड्डी थी। सवाल नंबर चलते हैं अड़तीस पे दोस्तों, आंसर करेंगे। बर्फ पर स्केटिंग करना प्रदर्शित करता है कि दाब बढ़ने पर बर्फ का गलनांक। बिल्कुल स्केटिंग करने वाले जो लोग हैं वो जानते होंगे कि दाब बढ़ने पर बर्फ का गलनांक जो है वो घटता है। आंसर क्या कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे, B is your correct answer, note कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पे। उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध बांध परियोजना निर्मित है। जी हाँ, ये बेतवा नदी पर है, याद रखिएगा। और ये है दोस्तों इंपॉर्टेंट अपडेट यहाँ से, बेतवा नदी पर है माता टीला स्थान जहाँ पे ये निर्मित किया गया है, माता टीला बांध के नाम से भी जाना जाता है, याद रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं चालीस पे दोस्तों, किस खेल का परिसर डायमंड कहलाता है? क्वेश्चन नंबर चालीस का आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, बी बेसबॉल। बेसबॉल एक खेल है जिसका कि खेल परिसर जो है वो डायमंड कहलाता है। जैसे क्रिकेट का स्टेडियम कहलाता है, उसी तरह यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे बेसबॉल का डायमंड कहलाता है। सवाल नंबर फोर्टी वन दोस्तों, वार्षिक वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है? बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन का, जी हाँ, विश्व आर्थिक मंच, C is your correct answer, note कर लेंगे। सवाल नंबर चलते हैं फोर्टी टू पे। गांधी सोलर पार्क पचास किलोवाट की क्षमता है इसकी, का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? एग्जैक्टली न्यूयॉर्क में किया गया है। A is your correct answer. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों फोर्टी थ्री पे। विद्युत मोटर एक युक्ति है जो कि विद्युत ऊर्जा को मुख्य रूप से ऊर्जा में परिवर्तित करती है। Exactly it's a mechanical energy में परिवर्तित करती है। C is your correct answer. विद्युत जो अभियंत्रिकी है हमारा, विद्युत मशीन, विद्युत मोटर और विद्युत जंत्री जो भी है, अन्य विद्युत चुंबकीय उपकरणों के लिए एक व्यापक शब्द है। और विद्युत मोटर ऊर्जा जो है यांत्रिक ऊर्जा में, और जबकि विद्युत जंत्रिक यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। तो यहाँ पे आंसर सी कर लेंगे। सवाल नंबर चलते हैं फोर्टी फोर पे। दो हज़ार चौबीस के ओलंपिक खेलों की मेजबानी निम्नलिखित में से कौन सा देश करेगी?
तो ये कौन सा देश है भाई, तो याद रखेंगे क्वेश्चन नंबर 44 का आंसर कर लीजिएगा, France is the right answer, B is your correct answer. जी हाँ दोस्तों, फ्रांस के कैपिटल सिटी है पेरिस। और अब आपको बता दें कि ये दोस्तों तीन बार ओलंपिक ग्रीष्मकालीन खेलों की मेज़बानी कर चुके हैं, ये भी आपको ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 45 पे आंसर करेंगे। हीरे का निरपेक्ष अपवर्तक सूचकांक ये होता है 2.42, C is your correct answer, note कर सकते हैं यहाँ से। सवाल नंबर चलते हैं 46 पे। किसी देश की भुगतान संतुलन में शामिल है, बिल्कुल वस्तुओं और सेवाओं का व्यापार और पूंजी की प्राप्ति का भुगतान, ए और बी आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, D is your correct answer, D is your correct answer. सरल शब्दों में कहें तो भुगतान संतुलन किसी भी देश और अन्य देशों के बीच का वित्तीय लेन देन कहलाता है, ठीक है, जिसको कि हम लोग एक्स निर्यात को कहते हैं और एम आयात को कहते हैं, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 47 पे। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी, बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 47 का यहाँ पे Godavari is the correct answer, B is your correct answer. प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है गोदावरी। लेकिन वही अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पे आ, आ, हमारे मध्य क्षेत्र में बहने वाली एक नदी तो नर्मदा नदी है, ये भी ध्यान रखिए, अमरकंटक से निकली है, 1312 किलोमीटर की नदी है वो, जिसे हम लोग रेवा भी कहते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको प्रायद्वीपीय बोल दीजिएगा तो आपको गोदावरी आंसर करना होगा। सवाल नंबर चलते हैं 48 पे। प्रथम लॉएशिया मानव अधिकार सम्मेलन का आयोजन किया गया है, बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों नई दिल्ली में, C is your correct answer, note कर लेंगे दोस्तों। इसका सम्मेलन हुआ था 2019 में, ये भी ध्यान रखिएगा। और ये प्रथम लॉय एशिया मानवाधिकार सम्मेलन 2019 में भी किया गया था दिल्ली में। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 49 पे। हिट रिफ्रेश पुस्तक के लेखक कौन है? बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों, it's a B Satya Nadella, B is your correct answer, Satya Nadella. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 50 पे। राज्यसभा धन विधेयक को कितने दिनों के लिए लंबित कर सकती है? 14 दिनों के लिए कर सकती है भाई, D is your correct answer, note कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 51 पे। ऑस्ट्रेलिया की महान प्रबल भित्ति किस तट के समानांतर स्थित है? बिल्कुल सवाल नंबर 51 का आंसर कर लीजिएगा, ये पूर्वी तट के समानांतर पे है, C is your correct answer. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 52 पे। मंगल रोवर मिशन नासा के मंगल ग्रह के अवशेषण लॉन्च किसने किया है, मतलब किस वर्ष किया है? तो भाई अमेरिका का ये अमेरिका का ये एजेंसी है नासा, और ये मंगल ग्रहण जो मंगल ग्रह हमारा उसके अन्वेषण का लॉन्च जो है किया गया है ये 2020 में। आंसर कर लेंगे A is your correct answer. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों तिरपन पे।
खिलाड़ियों एवं संबंधित खेलों को युग्मों को यहाँ सम्मिलित नहीं बोला गया है, है ना, नहीं बोल दिया गया है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। तो आंसर कौन सा आपका गलत है इस पे, ठीक है। देखिए यहाँ पे आंसर बताइएगा कौन सा आंसर गलत है, यहाँ पे देख लीजिए एक बार अच्छे से। देखिए बिल्कुल, दिविज शरण किस खेल से संबंधित है, थोड़ा सा यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एक अपडेट इसको नोट कर लीजिएगा। और सिमोला सिमोना हालपे जो कि हॉकी से संबंधित नहीं है, तो यहाँ पे दो और चार जो है आपका उत्तर गलत है, ठीक है, ये आपको नोट कर लेंगे, ठीक है। आपको बता दें कि एशियाई खेलों में जी हाँ दिविज शरण के साथ यहाँ पर खेल चुके हैं रोहन बोपान्ना, तो ये हैं टेनिस खिलाड़ी। यहाँ पे पोलो लिख दिया गया है तो इसको लिख लीजिएगा, टेनिस प्लेयर हैं ये, ठीक। और सिमोना हालेप किस खेल से संबंधित हैं? सिमोना हालेप किस खेल से संबंधित है, जल्दी से आंसर करेंगे। बिल्कुल, ये आपको ध्यान रखना होगा दोस्तों, ये ये भी एक टेनिस प्लेयर हैं, ठीक है, ये महिला हैं और ये सिमोना हालेप टोक्यो ओलंपिक में से इनको हटाया गया था, ये चर्चित थी इसलिए इनका नाम यहाँ पे डाला गया है। तो ये आंसर कर लीजिएगा, दोनों टेनिस से संबंधित है और दो और चार आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर चलते हैं चौवन पे दोस्तों। अर्जुन पुरस्कार विजेता एस भास्करन निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित हैं? बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 54 का यहाँ पे, बिल्कुल बॉडी बिल्डिंग से संबंधित हैं, A is your correct answer, ठीक है। और ये राष्ट्रीय खेल पुरस्कार भी जीत चुके हैं और ये जी हाँ दोस्तों नेशनल स्पोर्ट्स डे 2019 में इनको सम्मानित भी किया गया था बॉडी बिल्डिंग के लिए। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों पचपन पे। भारतीय संविधान के अनुसार मानव का दुर्व्यापार और बाल श्रम निषेध या कौन सा अनुच्छेद हमें वर्णित करता है? तो ये मैं आपको बता चुका हूँ, ये हनन करता है और ये है दोस्तों आर्टिकल तेईस में वर्णित। सवाल नंबर चलते हैं छप्पन की तरफ दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा रंग के लिए प्रकाश का परिकरण न्यूनतम होता है? बिल्कुल याद रखेंगे, D is your correct answer, लाल रंग, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं 57 पे। पाकिस्तान की प्रथम हिंदू महिला न्यायाधीश कौन है? बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, it's a Suman Kumari, B is your correct answer, B is your correct answer, note कर लीजिए। सुमन कुमारी पाकिस्तान में दीवानी न्यायाधीश के रूप में नियुक्त हुई हैं और आपको बता दें कि वो पहली हिंदू महिला बनी है जो कि वहाँ पर न्यायाधीश के रूप में अपना पद संभाली हैं। सिंध प्रांत से आती हैं और शहादा कोट की रहने वाली हैं। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 58 पे आंसर करेंगे। नागार्जुन सागर परियोजना निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है? नागार्जुन सागर परियोजना निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है?
बिल्कुल आप उत्तर कर रहे हैं यहाँ पे सी कृष्णा नदी, तो आपका उत्तर बिल्कुल सही है। और ये दोस्तों इसकी ऊंचाई यहाँ पे पूछ सकता आपसे, तो 124 मीटर यानी कि लगभग 407 फीट की ये ऊंचाई है। ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों उनसठ पे। मनोहर पर्रिकर के पश्चात किसे गोवा का मुख्यमंत्री नियुक्त किया गया? बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों, यहाँ से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। प्रमोद सावंत अभी है यहाँ पे फिलहाल गोवा के मुख्यमंत्री। C is your correct answer. Goa की राजधानी पणजी होती है। और आप लोगों को सुबह मैंने एक अपडेट यहाँ पे गलत दे दिया था, गोवा के गवर्नर हैं श्रीधरन पिल्लई। ठीक है, उसको नोट कर लीजिएगा आप लोग, सुधार लीजिएगा, श्रीधरन पिल्लई। ठीक है, चूँकि मुझे थोड़ा सा पुराना ही ध्यान था, 2019 का ये क्वेश्चन सेट कर रहा था तो वहाँ पे मुझे वही पुराना ही ध्यान में था। ठीक है, तो श्रीधरन पिल्लई जो है यहाँ पे नोट कर लेंगे। सवाल नंबर चलते हैं सोल साठ पे। निम्नलिखित में से किस देश ने अपनी राजधानी का नाम बदलकर नूर सुल्तान रखा है? बिल्कुल Kazakhstan is the right answer, D is your correct answer. सवाल नंबर चलते हैं सिक्सटी वन पे दोस्तों। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने हाल ही में औद्योगिक आवंटन नीति 2021 से 30 की मंजूरी दी है? जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि Jammu Kashmir is the correct answer. जी हाँ, औद्योगिक आवंटन नीति 2021 से 30 की मंजूरी दी गई है जम्मू कश्मीर को। ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 62 पे आंसर करेंगे। हाल ही में भारतीय दूतावास ने किस देश में ललित तना कार्यक्रम में दसवें संस्करण का आयोजन करना शुरू किया है? बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, ये देश है मेडागास्कर। नोट कर लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे आंसर क्या कर लेंगे, it's a C is your correct answer, Madagascar, note कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे 63 पे। हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने पूर्वोत्तर परिषद के उनहत्तरवें स्तर का उद्घाटन कहाँ किया है? हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री हैं अमित शाह, जिन्हें पूर्वोत्तर परिषद के उनहत्तरवें स्तर का उद्घाटन कहाँ किया है? तो आंसर करेंगे it's a Shillong. Note कर सकते हैं दोस्तों, जी हाँ, Shillong is the correct answer. Shillong कहाँ की राजधानी है? तो मेघालय। ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 64 पे। हाल ही में राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप निम्नलिखित में से किसने जीता है? तो ये है दोस्तों ITBP, Indian Tibetan border police. याद रखेंगे दोस्तों यहाँ पे, जी हाँ आईटीबीपी, जी हाँ सीमा सुरक्षा सुरक्षा पुलिस है, भारत तिब्बत का सीमा पुलिस है, जो कि आपको मुकाबला जो है लद्दाख को हराकर ये ice hockey association of India यानी कि IHAI का ये दसवां राष्ट्रीय हॉकी परिषद प्रतियोगिता जो था ये जीत लिया था। सवाल नंबर चलते हैं 65 पे दोस्तों। हाल ही में Manohar Parrikar of the records नामक पुस्तक निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखा गया था?
एग्जैक्टली आंसर करेंगे वामन सुभा प्रभु। नोट कर सकते हैं दोस्तों, गोवा के मुख्यमंत्री रह चुके हैं मनोहर पर्रिकर और डिफेंस मिनिस्टर भी रह चुके हैं। इनके ऊपर एक पुस्तक लिखी गई थी दोस्तों, जी हाँ, ये पुस्तक लिखी गई है वामन सुभा प्रभु के द्वारा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 66 पे। निम्नलिखित में से मानवाधिकार आयोग की स्थापना कब हुई? बिल्कुल आंसर कर लेंगे, it's A is the right answer 93 और डेट पूछेगा तो 12 अक्टूबर लिख लीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, इसकी स्थापना मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम 1993 के एक्ट के तहत हुई है। यह आयोग देश में मानवाधिकारों का जो प्रहरी है यानी कि इसका संरक्षक है और संविधान के द्वारा इसको अभी निश्चित भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किया गया है। सवाल नंबर चलते हैं 67 पे, आंसर करेंगे। निम्नलिखित में से किस दिन भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है? Exactly 24 December is the right answer. जी हाँ दोस्तों, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस घोषित किया गया है 24 दिसंबर को और भारत के राष्ट्रपति ने इसे इस दिन का ऐतिहासिक उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम जो कि 1973 के अधिनियम के द्वारा स्वीकार किया था। ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 68 पे। निम्नलिखित में से कौन भोज्य पदार्थ के शुद्धता की गारंटी देता है? तो ये एक मार्क है, नोट कर सकते हैं दोस्तों, एक मार्क जिस पे लग जाता है वो यानी कि वो भोजन बिल्कुल अभी तक शुद्ध है और उसकी शुद्धता का गारंटी है दोस्तों। ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं 69 पे, आंसर करेंगे। पुर्तगाली यात्री वास्को डी गामा कालीकट के तट पर किस भारतीय राजा के द्वारा भव्य स्वागत किया गया था? बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे, जी हाँ 69 का आंसर क्या कर लेंगे, Zamorin is the right answer, पुर्तगाली राजा। जी हाँ दोस्तों, नोट कर लेंगे यहाँ पे। और ये लिस्बन के दक्षिण से भेजा गया था चौदह सौ बानवे में पुर्तगाल के राजा। जी हाँ दोस्तों, नोट याद कर लिए, जमोरिन। ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों, जॉन भी कहा जाता है, जॉन द्वितीय इनको कहा गया था। सवाल नंबर 70 पे चलते हैं। गुरु गोविंद जी के द्वारा खालसा पंथ की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? एग्जैक्टली, अगर आप उत्तर कर रहे हैं ए यानी कि 1699 में बैसाखी वाले दिन आनंदपुर साहिब में की गई थी। इस दिन सर्वप्रथम पांच प्यारों को अमृत पान करवाया गया था, खालसा बनाया गया और उसके बाद उन पांच प्यारों के हाथों के द्वारा स्वयं को अमृत पान भी किया था सतगुरु गोविंद सिंह जी ने। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों इकहत्तर पे। ब्लैक होल त्रासदी घटना 20 जून दो सत्रह सौ छप्पन को निम्नलिखित में से कहाँ घटी थी? ब्लैक होल त्रासदी घटना याद रखेंगे और ये डेट भी यहाँ पे दे दिया गया है। दूसरा फैक्ट, तीसरा फैक्ट है कि आंसर कोलकाता होगा। ठीक है, याद रखेंगे कलकत्ता की काल कोठरी में घटी ये घटना थी 20 जून 1756, ब्लैक होल त्रासदी घटना। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, अपडेट यहाँ से नोट कर लीजिएगा दोस्तों यह। ठीक है, बिल्कुल। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 72 पे आंसर करेंगे यहाँ पे। स्वामी दयानंद सरस्वती ने प्रथम आर्य समाज 1875 ईस्वी में निम्नलिखित में से किस शहर में स्थापित किया था? एग्जैक्टली आंसर कर लेंगे दोस्तों 18 अप्रैल। जी हाँ, 18 अप्रैल, 18 अप्रैल, अप्रैल, अप्रैल 1875, ठीक है, मुंबई, महाराष्ट्र। यह आर्य समाज की स्थापना की गई। स्वामी दयानंद सरस्वती ने केवल आर्य समाज और समाज सुधारक के लिए काम नहीं किया, बल्कि उन्होंने और भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में भी अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया था। ठीक है, याद रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 73 पे। औपनिवेशिक भारत में भारतीय विधवा के लिए शारदा सदन स्कूल की स्थापना किसने, किसके द्वारा की गई? एग्जैक्टली आंसर कर लेंगे Pandita Ramabai. D is your right answer. Note कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे। और ये हिंदू लेडीज सोशल क्लब की शुरुआत भी इन्होंने की थी। रमाबाई देखिए पुणे से संबंधित थी और वो सेवा सदन सोसाइटी की संस्था, संस्थापक भी थी पंडिता रमाबाई। सवाल नंबर चलते हैं 74 पे दोस्तों। अपने उपन्यास आनंद मठ में बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा बंगाल के किस विद्रोह का विशेष उल्लेख किया गया है? बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, it's a B सन्यासी विद्रोह। नोट कर लीजिएगा दोस्तों। जी हाँ, राजनीतिक उपन्यास है ये, और ये बंगाल में 1773 में सन्यासी विद्रोह का वर्णन भी हमें मिलता है। सवाल नंबर 75 पे चलते हैं। 1914 में भारतीय राष्ट्रीय दल की स्थापना वर्ली में किसके द्वारा किया गया था? ये थे Champak Raman Pillai. B is your correct answer. Note कर लेंगे दोस्तों। सन 1914 की घटना है। भारतीय राष्ट्रीय दल की बर्लिन में स्थापना भी की गई थी। ठीक है, बर्लिन है ये, बर्लिन है, बर्लिन। सवाल नंबर चलते हैं 76 पे दोस्तों। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम किसके द्वारा पारित किया गया था? बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित किया गया था लॉर्ड कर्जन के द्वारा। जी हाँ, नोट कर लेंगे। D is your correct answer. सवाल नंबर चलते हैं 77 पे दोस्तों, आंसर कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे अगर समय पूछ लेगा ना तो 1899 से 1905 का समय काल था लॉर्ड कर्जन का, ये आपको ध्यान रखना होगा। ये भारत के वायसराय भी थे। और दोस्तों विश्वविद्यालयों का आयोग गठित किया गया था सन 1904 में और भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित किया गया था दोस्तों। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 77 पे। सीमांत गांधी के नाम से निम्नलिखित में से किस नेता को जाना जाता है? 77 का आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे Khan Abdul Ghaffar Khan. B is your correct answer. Note कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे 1890 से लेकर 1988 तक का इनका समय काल था। सीमांत प्रांत और बलूचिस्तान के एक महान राजनेता जिन्होंने भारत के स्वतंत्रता संग्राम में भाग भी लिया, अपने कार्य और निष्ठा के कारण यहाँ पर इनको सरहदी गांधी यानी कि सीमांत गांधी या फिर बच्चा खान या फिर बादशाह खान के नाम से भी इनको नवाजा गया था। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 78 पे आंसर कर लेंगे। निम्नलिखित में से स्वदेशी आंदोलन का संबंध किससे है?
स्वदेशी आंदोलन का संबंध किससे है? बिल्कुल, अगर आप उत्तर कर रहे हैं बी यानी कि बंगाल का विभाजन, जी हाँ नोट कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे। और अपना देश, इसका अर्थ ही होता है स्वदेशी का मतलब होता है अपना देश। और 1911 तक ये चला। गांधी जी जो थे भारत में पदार्पण कर रहे थे और पूर्व सभी सफल आंदोलनों को एक साथ यह यहाँ पे लेकर आ रहे थे। तो स्वदेशी आंदोलन दोस्तों याद रखेंगे, इसमें बाल गंगाधर तिलक, रविंद्रनाथ ठाकुर, अरविंद घोष, लाला लाजपत राय, ये लोग सभी जो थे इसमें मुख्य रूप से उद्घोषक भी थे। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों उनहत्तर उनासी पे आंसर करेंगे। आज़ाद हिंद फौज की स्थापना निम्नलिखित में से किस भारतीय नेता के द्वारा किया गया था? आज़ाद हिंद फौज रास बिहारी बोस। अगर आप उत्तर कर रहे हैं C is the correct answer, note कर लीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान 1943 में जापान की सहायता से टोक्यो में रास बिहारी बोस ने भारत के अंग्रेजों के कब्जे में जो स्वतंत्र कराने के लिए आज़ाद हिंद फौज का गठन किए, इंडियन नेशनल आर्मी आईएनए का निर्माण किया। आपको बता दें दोस्तों कि इस सेना के गठन के बाद कैप्टन मोहन सिंह, रास बिहारी बोस और निरंजन सिंह, ये तीन लोग थे जो कि यहाँ पर महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। आंसर सी कर लेंगे। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 80 पे। निम्नलिखित में से कौन कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष थी? बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे, जी हाँ, Indira Gandhi is the right answer, C is your correct answer, note कर सकते हैं। सवाल नंबर चलते हैं इक्यासी पे दोस्तों, आंसर करेंगे। समतल दर्पण द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब कैसे होते हैं? बिल्कुल ये आभासी होते हैं, B is your correct answer, note कर लीजिएगा दोस्तों। जी हाँ, वर्चुअल होते हैं क्योंकि परिवर्तित किरणें जो होती हैं किसी एक बिंदु पर मिलती नहीं है और जो आपका बिंब है यानी कि जो वस्तु है वो अपसेत यानी कि डाइवर्ज होता है, ठीक है, जो डाइवर्ज हुआ प्रतीत होता है, इसलिए इसका वास्तविक इमेज जो है नहीं बन पाता, रियल इमेज नहीं बनता है, ये आभासी बनता है, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं बिरासी पे दोस्तों। पारिस्थितिकी तंत्र का कौन सा घटक जैविक अजैविक घटकों के बीच के मध्यस्थ के रूप में कार्य करता है? याद रखेंगे इट्स उत्पादक, यहाँ पे इसका परिभाषा ही दे दिया गया है, ठीक है, नोट कर लेंगे। C is your correct answer. सवाल नंबर चलते हैं 83 पे। निम्नलिखित में से कौन सा एक हरित गैस का उदाहरण नहीं है? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, इट्स ए यानी कि ऑक्सीजन, O2 जो है हरित गैस का उदाहरण नहीं है। सवाल नंबर चलते हैं 84 पे दोस्तों। दूरदृष्टि दोष में पृथ्वी निम्नलिखित में कहाँ पर बनता है? पृथ्वी नहीं, यहाँ पर इमेज होना चाहिए, है ना, ये वस्तु का इमेज जो दूरदृष्टि दोष में जो है पृथ्वी यहाँ पे गलत लिख दिया गया है, थोड़ा सा मिसप्रिंट है।
दूरदृष्टि दोष में जो आपका प्रतिबिंब है, है ना, वो निम्नलिखित में से कहाँ पर बनता है? तो याद रखिएगा रेटिना के पीछे बनता है। ठीक है, दूरदृष्टि दोष में हमें नज़दीक की चीज़ें दिखाई नहीं देंगी और निकट दृष्टि दोष में हमें दूर की चीज़ें दिखाई नहीं देती हैं। जस्ट उल्टा होता है, इसलिए आंसर कर लेंगे इसका जो प्रतिबिंब है वो आपका रेटिना के पीछे बनेगा। सवाल नंबर चलते हैं 85 पे दोस्तों, आंसर कर लेंगे। भारत में जैव विविधता की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन कौन से संवेदनशील स्थल हैं? बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे। जी हाँ, अगर हम बात करें जैव विविधता का तत्व स्थल, तो हिमालय पर्वत श्रृंखला में अगर देखें तो असीम जैव विविधता से संपन्न है। और आपको बता दें दोस्तों कि यहाँ पे करीब दस हज़ार प्रजातियाँ पाई जाती हैं, जिनमें से कि तीन इकतीस सौ साठ प्रजातियाँ स्थलबद्ध हैं और इसके अलावा तीन सौ ऐसी प्रजातियाँ जो हैं जो कि स्तनधारियों के जीवों से संबंधित हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें, है ना, पूर्वी हिमालय, तो आंसर ए कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, है ना, A is your correct answer. पूर्वी हिमालय जैव विविधता का तत्व स्थल है। ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, भारत में जैव विविधता की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन कौन से संवेदनशील स्थल हैं? ये मैंने जैव विविधता का तत्व तत्व स्थल बताया है, तो आंसर ए नहीं होगा, इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, इनमें से एक से अधिक हो जाएगा। ठीक है, पूर्वी हिमालय और पश्चिमी हिमालय, ये दो क्षेत्र हो जाएंगे। ठीक है, आंसर यहाँ पे थोड़ा सा सोच समझ के, एक संवेदनशील स्थल, यहाँ पे संवेदनशील स्थल के बारे में पूछा गया है। तो एक्चुअली देखिए जो स्थल है जैव विविधता का वो संवेदनशील ही होता है, और यहाँ पे आप उत्तर कर सकते हैं पूर्वी और पश्चिमी हिमालय, ए और डी आंसर होगा यहाँ पे। सवाल नंबर चलते हैं दो सौ छियासी पे, जब रक्त में रक्त किस रसायन के साथ मिलकर रखा जाता है? क्वेश्चन थोड़ा सा अलग आ गया है यहाँ पे, ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ध्यान देंगे। बिल्कुल, रक्त ब्लड बैंक में रक्त किस रसायन के साथ मिलाकर रखा जाता है? यहाँ पे आंसर कर लीजिएगा, इनमें से कोई नहीं, E is your correct answer. जी हाँ, आपको बता दें कि इसको कहते हैं ट्रांसफ्यूज़न, है ना, रक्त आधान कहते हैं इसको, रक्ताधान। ठीक है, तो आंसर यहाँ पे कर लीजिएगा ट्रांसफ्यूज़न। ठीक है, ट्रांसफ्यूज़न। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 87 पे आंसर करेंगे। निम्नलिखित में से किन भौतिक राशियों को व्यक्त करने के लिए केवल परिमाण की आवश्यकता होती है? बिल्कुल विद्युत धारा को, D is your correct answer. भौतिक राशि जिसमें केवल परिणाम हो वो अदिश राशि कहलाता है, तो यहाँ पे विद्युत धारा जो है अदिश राशि है। सवाल नंबर चलते हैं 88 पे दोस्तों, तापमान का एसआई मात्रक।
केल्विन होता है। C is your correct answer, note कर लीजिएगा दोस्तों। सेल्सियस में भी लिखते हैं इसको और केल्विन में भी लिखते हैं, तो I think Celsius यहाँ पे अब लिखा गया है और एसआई मात्रक सेल्सियस और केल्विन और फॉरेनहाइट और कैलोरी, तो इसमें आंसर कर लेंगे दोस्तों Kelvin is the right answer, C is your right answer. सवाल नंबर चलते हैं 89 पे दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन रक्त का थक्का जमने के लिए उत्तरदायी है? Vitamin K is the right answer, note कर लेंगे। D is your correct answer, note कर लेंगे। सवाल नंबर चलते हैं 90 पे दोस्तों, खुला रुधिर परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, जी हाँ, झींगा जो कि कीट होते हैं आदि जीवों में खुला परिसंचरण तत्व पाए जाते हैं। यही कारण है कि तीनों कटोरों में एक दूसरे से परस्पर संपर्क में बने रहते हैं और हृदय का जो सिर होता है इनका, उसके भीतर एक अग्र यानी कि एवार्टा रहता है, जिसको हम लोग महाधमनी कहते हैं, और ये दोस्तों जिसके चलते ये जुड़ा रहता है, ठीक है, और रक्त गुहा में ये खुलता है जाके। तो कीट is the right answer, ये उत्तर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे, है ना। आपका आंसर क्या करेंगे, अच्छा कीट है इसमें देखिएगा, ठीक है, यहाँ पे एक तो तिलचट्टा और एक मेंढक, ए और डी आंसर करके ई आंसर होगा यहाँ पे, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं 91 पे, निम्नलिखित में से अनॉक्सीकृत रुधिर प्रवाहित होता है। बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे 91 का फुफ्फुसु धमनी में, B is your right answer, फुफ्फुस धमनी में। सवाल नंबर 92 पे चलते हैं दोस्तों, आंसर करेंगे। शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड का अधिकांश भाग का परिवहन होता है, यह बाइकार्बोनेट के रूप में, नोट कर लीजिएगा दोस्तों, C is your correct answer. यह नोट कर लेंगे दोस्तों, कार्बन डाइऑक्साइड तथा जलवाष्प का निर्माण भी करता है ये। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 93 पे, कौन सा युग में सुमेलित है यहाँ पे? तो सी सिल्वीकल्चर छिपकली का अध्ययन होता है इसमें, आंसर हम डी कर लेंगे, इज द राइट आंसर. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 94 पे, निम्नलिखित में से कौन सा डीएनए में नहीं पाया जाता है? यूरासिल नहीं पाया जाता है दोस्तों, ठीक है, D is your correct answer. सवाल नंबर चलते हैं 95 पे दोस्तों, पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? सौर विकिरण, A is your correct answer, note कर सकते हैं यहाँ से। सवाल नंबर चलते हैं 96 पे, आंसर करेंगे। भारतीय संविधान का सभा का गठन निम्नलिखित में से किसके अनुसार किया गया था? बिल्कुल ये योजना है क्रिप्स योजना, बहुत ही फेमस है, इसके बारे में आपको सीरीज में बता भी चुका हूँ। सवाल नंबर 97 पे चलते हैं, संविधान सभा के उद्देश्य प्रस्ताव के प्रस्तुत किया गया था।
तेरह दिसंबर सन 1946 को। D is your correct answer, note कर लेंगे यहाँ पे। जी हाँ, इसे उद्देश्य प्रस्ताव तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को प्रस्तुत किया, पंडित नेहरू जी के संविधान सभा के द्वारा पेश किया गया। सवाल नंबर 98 दोस्तों, संविधान के किस अनुसूची में राज्यसभा के लिए राज्यों और संघ राज्यों के सीटों के आवंटन का वर्णन मिलता है? लूसेंट का क्वेश्चन है, ध्यान देंगे, आंसर करेंगे। जी हाँ, सीटों का आवंटन दोस्तों चौथी, ठीक है, जी हाँ, राज्य और संघ राज्यों के क्षेत्रों में सीटों का आवंटन हमें मिलता है, जी हाँ, चौथी अनुसूची में। सवाल नंबर चलते हैं 99 पे दोस्तों, आंसर कर लेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची का विषय के अंतर्गत नहीं आता है? कौन सा विषय समवर्ती सूची का अंतर्गत नहीं आता है? अगर हम बात करें दोस्तों जिनका उल्लेख कानून को लेकर है, यानी कि संसद को उन सभी विषयों पर कानून बनाने का अन्य अधिकार है जिनका उल्लेख राज्य और समवर्ती सूची में नहीं आता है, ठीक है, तो यहाँ से आंसर कर लेंगे हम लोग E is your correct answer, ठीक है, इनमें से कोई नहीं। सवाल नंबर चलते हैं हंड्रेड पे दोस्तों, आंसर करेंगे। भारतीय संविधान में भाग चार के क में कब शामिल किया गया था? तो 1976 में शामिल किया गया था दोस्तों। तो B is your correct answer, B is your correct answer, note कर लेंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो सिनारियो में हमने देखे वो हंड्रेड प्रश्न जो कि सेट नंबर उनतीस से संबंधित हैं। अगस्त का ये सीरीज आज उनतीस सौ क्वेश्चन को कवर कर चुका है। आप लोग अगर इस सभी का पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप Application पे जोड़कर वहाँ पे पे करके यहाँ पे ले सकते हैं सभी पीडीएफ, अगस्त का, जून जुलाई का और जी हाँ दोस्तों मई जून का भी। तो ये एक अपडेट था यहाँ से। अगला अपडेट कल होगा एक, जो कि आखिरी सीरीज होगा बिहार दरोगा को लेकर। धन्यवाद दोस्तों, मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखेंगे अपना और अपने परिवार का।